किसी समय की बात है, एक घने और रहस्यमय जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव बसा हुआ था। इस गांव का नाम था हरियालीपुर। यहाँ के लोग जंगल की कहानियों और उसमें छिपे खजाने के बारे में अनेक KAHANIYAN सुनते रहते थे। लेकिन गांव के किसी भी व्यक्ति ने कभी भी जंगल के भीतर जाने की हिम्मत नहीं की थी। गांव में एक नौजवान लड़का था जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन साहसी और जिज्ञासु स्वभाव का था। उसे जंगल के रहस्यों के बारे में जानने की बहुत इच्छा थी। एक दिन उसने अपने दोस्तों को बुलाया और कहा, दोस्तों, क्यों न हम जंगल की गहराई में जाकर देखें कि वहां क्या छिपा है। अर्जुन के दोस्त राहुल, माया और दीपा भी साहसी थे और उन्होंने अर्जुन के प्रस्ताव पर सहमति जताई। वे चारों ने अपने परिवारों को बिना बताए जंगल की ओर प्रस्थान किया। जंगल में प्रवेश करते ही उन्हें चारों ओर हरियाली और बड़े-बड़े पेड़ों की छांव मिली। पक्षियों की चहचहाहट और वन्य प्राणियों की आवाजें उन्हें हर दिशा से सुनाई दे रही थीं। अर्जुन ने कहा, यह जगह कितनी सुंदर है, लेकिन हमें सतर्क रहना होगा। वे आगे बढ़ते गए और धीरे-धीरे जंगल की गहराई में पहुंचने लगे। अचानक उन्हें एक अजीब सी आवाज़ सुनाई दी। वे सभी डर गए, लेकिन अर्जुन ने साहस जुटाया और आवाज़ की दिशा में चल पड़ा। थोड़ी ही देर में उन्होंने देखा कि एक बड़े पेड़ के नीचे एक बूढ़ा आदमी बैठा है जो उनकी ओर मुस्कुरा रहा। बूढ़े आदमी ने कहा, मैं जानता था कि तुम लोग यहाँ आओगे। मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था। मेरा नाम है ऋषि वसु और मैं इस जंगल का रखवाला हूँ। अर्जुन ने पूछा, आपको कैसे पता था कि हम यहाँ आएंगे और हमसे क्या चाहते हैं? ऋषि वसु ने कहा, इस जंगल में कई रहस्य छिपे हुए हैं और मैं देखना चाहता था कि क्या तुम उनमें से कुछ को सुलझा सकते हो। यह जंगल तुम्हें परीक्षा में डालने वाला है, लेकिन अगर तुमने इसे पार कर लिया तो तुम्हें वह मिलेगा जिसकी तुम्हें तलाश है। ऋषि वसु ने उन्हें पहली चुनौती दी। उन्होंने कहा, इस जंगल में एक विशेष जड़ी बूटी है जो केवल रात में चमकती है। तुम्हें उसे खोज कर लाना होगा। अर्जुन और उसके दोस्तों ने चुनौती स्वीकार की और रात होते ही जड़ी बूटी की खोज में निकल पड़े। उन्होंने अपने रास्ते में कई तरह की बाधाओं का सामना किया, कांटे, झाड़ियां और यहाँ तक कि जंगली जानवर भी, लेकिन उनकी साहस और दृढ़ता ने उन्हें आगे बढ़ने में मदद की। कई घंटे बीत गए, लेकिन उन्हें वह जड़ी बूटी नहीं मिली। तभी दीपा ने कहा, देखो, वह वहां चमक रही है। उन्होंने देखा कि एक छोटे से तालाब के किनारे एक नीली चमकती हुई जड़ी बूटी थी। उन्होंने बड़ी सावधानी से उसे तोड़ा और ऋषि वसु के पास वापस लाए।
ऋषि वसु ने मुस्कुराते हुए कहा, तुमने पहली चुनौती सफलतापूर्वक पूरी की, अब तुम्हें दूसरी चुनौती का सामना करना होगा। ऋषि वसु ने कहा, इस जंगल में एक पुराना मंदिर है जो अब खंडहर बन चुका है। उस मंदिर के भीतर एक रहस्यमय शक्ति छिपी हुई है। तुम्हें उसे खोजना और यहाँ लाना होगा। अर्जुन और उसके दोस्त तुरंत उस दिशा में चल पड़े जहां ऋषि वसु ने मंदिर के होने का संकेत दिया था। रास्ता कठिन और खतरनाक था, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। चलते चलते उन्हें एक बड़ा और पुराना मंदिर दिखाई दिया। मंदिर के भीतर प्रवेश करते ही उन्हें एक ठंडक का अनुभव हुआ। अंदर का माहौल अजीब और रहस्यमय था। उन्होंने देखा कि वहां कई पुरानी मूर्तियां और शिलालेख थे। अर्जुन ने कहा, हमें बहुत सावधानी से चलना होगा। वे अंदर बढ़ते गए और अचानक उन्हें एक रहस्यमय प्रकाश दिखाई दिया। उस प्रकाश के केंद्र में एक छोटा सा क्रिस्टल था जो चमक रहा था। राहुल ने कहा, यही वह शक्ति है जिसके बारे में ऋषि वसु ने कहा था। जैसे ही उन्होंने क्रिस्टल उठाया, मंदिर में हलचल मच गई। दीवारें कांपने लगीं और छत से मलबा गिरने लगा। अर्जुन ने कहा, हमें जल्दी से यहाँ से निकलना होगा। वे सभी भागते हुए बाहर की ओर दौड़े और किसी तरह सुरक्षित रूप से बाहर निकल आए। जब वे ऋषि वसु के पास पहुंचे, उन्होंने क्रिस्टल उन्हें सौंप दिया। ऋषि वसु ने कहा, तुमने बहुत साहस और धैर्य दिखाया है। यह अंतिम चुनौती थी। अब मैं तुम्हें इस जंगल का सबसे बड़ा रहस्य बताऊंगा। ऋषि वसु ने उन्हें जंगल के एक गुप्त स्थान पर ले जाया। वहां एक बड़ा सा गुफा था जिसके अंदर कई प्रकार के कीमती रत्न और स्वर्ण भंडार था। ऋषि वसु ने कहा, यह तुम्हारे साहस का इनाम है। यह खजाना तुम्हारे गांव की समृद्धि के लिए है। अर्जुन और उसके दोस्तों ने धन्यवाद कहा और उस खजाने को अपने गांव में लेकर आए। गांव के लोग बहुत खुश हुए और अर्जुन और उसके दोस्तों को नायक मान लिया। उस दिन से हरियालीपुर गांव की हालत बदल गई। लोग अब और भी खुशहाल और समृद्ध हो गए थे। अर्जुन और उसके दोस्तों ने यह सिखाया कि साहस, धैर्य और एकता के बल पर कोई भी कठिनाई पार की जा सकती है और इस तरह अर्जुन और उसके दोस्तों ने जंगल के रहस्यों को सुलझाकर अपने गांव की तकदीर बदल दी। उन्होंने यह साबित कर दिया कि सच्चा साहस और दृढ़ निश्चय हर बाधा को पार कर सकता है। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि साहस, धैर्य और एकता से हम किसी भी चुनौती को पार कर सकते हैं। चाहे वह जंगल की गहराई हो या जीवन की कठिनाइयाँ, सही दृष्टिकोण और निष्ठा से हम सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं।